हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। आज के सेशन में टाइम Speed and Distance के IB ACIO के क्वेश्चंस देखेंगे। कुछ ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, दस बारह क्वेश्चन है, फटाफट से ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो जुड़े रहें, साथ के साथ हम स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास ये है, एक ट्रेन की स्पीड 55 किलोमीटर पर आवर है और ट्रेन की लेंथ हमें दे रखी है 800 मीटर। इसे कितना टाइम लगेगा 1400 मीटर लॉन्ग ब्रिज को क्रॉस करने में, लॉन्ग प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने में? किस तरीके से करते हैं देखो, अगर मैं कहूँ ट्रेन को एक पोल को क्रॉस करना है जिसकी लेंथ जीरो होती है, तो हम कहते हैं ट्रेन को इस पोल को क्रॉस करने के लिए अपनी जो ट्रेन की खुद की लेंथ है उसे क्रॉस करना पड़ेगा, राइट। अगर यहाँ पे हमें इस पोल की जगह एक प्लेटफॉर्म दे दे तो उस केस में क्या होगा? अगर यहाँ पे मुझे एक प्लेटफॉर्म दे दिया से उसकी लेंथ है पी, तो उस ट्रेन को ऐसे क्रॉस करना है, तो मैं ये मान के चलूँगा कि ट्रेन इस पर्टिकुलर पॉइंट से स्टार्ट करेगी, यहाँ से जाएगी और प्लेटफॉर्म को क्रॉस किया हुआ कब माना जाएगा? जब ट्रेन का एंड पॉइंट इस प्लेटफॉर्म को क्रॉस करेगा, डेट इज बी यहाँ पे आ जाएगा और ये यहाँ पे आ जाएगा। तो ऑब्वियसली अगर मैं बात करूँ एक प्लेटफॉर्म को अगर ट्रेन को क्रॉस करना है तो उसे अपनी लेंथ को और प्लेटफॉर्म की लेंथ दोनों को क्रॉस करना पड़ेगा। तो ये डिस्टेंस तय करने में कितना टाइम लगेगा वो जनरली बताता है कि कितने टाइम में ट्रेन ने प्लेटफॉर्म की लेंथ को क्रॉस करा। तो यही छोटा सा कंसेप्ट है, इस पे बेस्ड हम क्वेश्चन देखते हैं कि एक ट्रेन की स्पीड 55 किलोमीटर पर आवर है और इसकी लेंथ 800 मीटर दे रखी है, 400 मीटर के लॉन्ग प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा? तो टोटल कितनी दूरी तय करनी है उसे? 800 और 1400, मतलब 2200 मीटर की दूरी तय करनी है। स्पीड है 55 किलोमीटर पर आवर, सेकंड में बताना है, तो डिवाइडेड बाय मेरे पास डिस्टेंस अपॉन में स्पीड क्या होता है, टाइम होता है। डिस्टेंस है two twenty two hundred metre, speed है 55 किलोमीटर पर आवर, इसे मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं और ये हमारा सेकंड्स में आंसर आ जाएगा। अगर हम सोल्व करें इसे तो मेरे पास यहाँ पे सबसे पहले तो आप 11 से काटेंगे, ये आएगा 200 और 11 से काटूंगा तो ये आएगा 5, 5 और 5 25, 25 से इसे काटूंगा तो मेरे पास आ जाएगा 8, 18 को 8 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो वैल्यू कितनी आ जाएगी 144। यही मेरा इस क्वेश्चन का आंसर है। ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। कंसेप्ट आपको समझ में आ गया, क्वेश्चन हमारा सोल्व हो गया। अगले सवाल पे चलते हैं। एक ट्रेन, एक कार की स्पीड 45 किलोमीटर पर आ रहा है, कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगी 50 सेकंड के अंदर, मीटर में डिस्टेंस पूछा गया है। तो सबसे पहले 45 kilometre per hour metre per second में कन्वर्ट करने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई, ये हो गई स्पीड, स्पीड इनटू टाइम क्या होता है, डिस्टेंस होता है, टाइम से मल्टीप्लाई कर दिया। 9 से काटूंगा तो यहाँ पे 2 और यहाँ पे 5 आएगा, 2 से काटूंगा तो 25, 25 इंटू 25 ये हो गया 625 मीटर। क्वेश्चन हो गया खत्म।
अगले सवाल पे अब हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या कहता है, पढ़िए जरा। एक बोट है जिसकी स्टिल वाटर में स्पीड 10 किलोमीटर पर आवर है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम हमें दे रखी है 2 किलोमीटर पर आवर, तो down stream speed, down stream 2.5 hours में कितनी दूरी तय करेगी? सिंपल सा सवाल, ठीक है। डाउन स्ट्रीम मतलब पानी के बहाव की दिशा में जब जाना होगा तो जो स्टिल वाटर में स्पीड है उसमें ऐड कर देते हैं स्पीड ऑफ स्ट्रीम को। तो हमारे पास एग्जैक्ट स्पीड क्या होगी, डाउन स्ट्रीम स्पीड हो जाएगी टेन प्लस टू ट्वेल्व, स्पीड हो गई, टाइम दे रखा है 2.5 आवर्स, तो मेरे पास डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा, 30 किलोमीटर। ढाई घंटे में 30 किलोमीटर की दूरी तय की जाएगी। क्वेश्चन हो गया खत्म। वेरी सिंपल क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं हम। कहता है एक आदमी एन किलोमीटर का डिस्टेंस 5 आवर्स में कवर करता है 18 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। तो यहाँ पे मुझे समझ आ गया एन का मतलब क्या हो गया, लाइन पढ़ते मैंने निकाल लिया, स्पीड इंटू में टाइम दैट इज डिस्टेंस, तो 18 इंटू में 5 90 किलोमीटर, एन इज 90। आगे बताना, find the speed of the man he if he wants to cover the same distance in 3 hours. Same distance को 3 आवर में कवर करना होगा तो कितना, क्या स्पीड होनी चाहिए, तो 90 को 3 घंटे में कवर करना है, 90 भाग 3 कितना हो गया, 30 किलोमीटर पर आवर। क्वेश्चन हो गया मेरा खत्म। अगले सवाल पे चलते हैं, फटाफट से पढ़िए क्वेश्चन, क्या है इसका आंसर। कहता है दो स्टेटमेंट दे रखी है यहाँ पे, हमें बताना है खाली एक सही है या दोनों सही है या दोनों गलत हैं या खाली दूसरे वाली सही है, ठीक है। पहली स्टेटमेंट पढ़ते हैं, एक बोट 30 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जा सकती है 6 आवर्स के अंदर, 40 किलोमीटर अपस्ट्रीम जा सकती है 10 आवर्स के अंदर। तो हमें बताना है कि speed of stream 1 kilometre per hour यहाँ पे दे रखी है, स्टेटमेंट सही है या नहीं है। तो सीधा स्पीड ऑफ स्ट्रीम निकालने की कोशिश करेंगे। 30 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जा रही है 6 घंटे के अंदर, तो एक घंटे में कितनी जाएगी, 30 बाई 6, ये हो जाएगा मेरे पास 5 किलोमीटर पर आवर। ये हो गई down stream speed. Down stream speed क्या होती है, speed of boat in still water plus speed of stream. Speed of boat in still water को एक्स मानते हैं, स्पीड ऑफ स्ट्रीम को वाई मानते हैं। अपस्ट्रीम की अगर हम बात करेंगे, पानी के विपरीत दिशा में अगर हमें जाना है तो वो क्या होता है, speed of boat in still water minus speed of stream. ये किसके बराबर दे रखा है, 40 किलोमीटर जाती है 10 घंटे में, तो 40 भाग 10 स्पीड हो गई 4 किलोमीटर पर। क्लियर। हमें बताना है स्पीड ऑफ स्ट्रीम, तो इस वाली ऊपर वाली इक्वेशन में से नीचे वाले को अगर सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो 2y मेरे पास 1 के बराबर और y की वैल्यू आएगी 0.5, 0.5। लेकिन यहाँ पे स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या दे रखी है 1, तो ये हो गया गलत।
अगले सवाल पे चलता हूँ, सेकंड पार्ट पे चलता हूँ। एक ट्रेन की लेंथ 1200 मीटर दे रखी है, 1500 मीटर लॉन्ग प्लेटफॉर्म को 120 सेकंड में क्रॉस कर सकती है, तो स्पीड ट्रेन की 90 किलोमीटर पर आवर हो गई। तो सबसे पहले सोल्व करते हैं, अगर एक प्लेटफॉर्म को क्रॉस करना है तो अपनी लेंथ को और प्लेटफॉर्म की लेंथ दोनों को क्रॉस करना पड़ेगा। तो 1200 प्लस 1500 कितना हो गया, 2700 मीटर। कितने टाइम में कवर किया, 120 सेकंड के अंदर। तो स्पीड कितनी आ गई, 12 से अगर मैं काट दूं, पूरा सोल्व करने की जरूरत नहीं है, चलो 270 भाग 12 मीटर पर सेकंड में स्पीड आई है, ठीक है। अब इसे मीटर पर सेकंड को अगर किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि 90 दे रखा है ना यहाँ पे, तो मुझे यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, 18 बाई 5 से। सोल्व करूंगा, 6 से काट दूंगा 2 और यहाँ पे आएगा 3, और 2 से काटूंगा इसे तो 135। अब देखो यहाँ पे मेरे पास 5 से काट दूंगा तो 27 और 27 इंटू थ्री नाइन्टी वन, स्पीड मेरी 91 निकल के आ रही है और यहाँ पे 90 दे रखा है, तो ये भी स्टेटमेंट क्या हो गई, गलत हो गई। तो मेरे पास यहाँ पे सॉरी 91 नहीं है, 81 है, माय मिस्टेक। तो यहाँ पे मेरे पास दोनों ऑप्शन गलत हो गए, ना एक सही ना दूसरा सही, दोनों ही गलत। अगला सवाल हमारे पास फटाफट से पढ़िए। देखो क्वेश्चन में क्या आता है, ये सिंपल सा क्वेश्चन परसेंटेज में भी डाला जा सकता था कि सबसे पहले प्लेन की स्पीड को हमने 60% बढ़ाया, फिर उसकी स्पीड को हमने 50% से घटा दिया। जो फाइनली सोनिक रडार ने स्पीड मेजर करी इस पॉइंट पे वो 2400 किलोमीटर पर आवर है। तो इनिशियल स्पीड बतानी है, तो कैसे सोल्व करेंगे। इनिशियल स्पीड को अगर मैं एस मान लूँ, पहले 60% बढ़ाया, 60% होता है थ्री बाय फाइव है ना, तो 5 थी तो 5 का कितना हो गया होगा, 8 हो गया होगा पहले चेंज में। फिर स्पीड को रिड्यूस करा 50% से, 50% होता है एक भाग दो, तो 2 और 1 से कम कर दिया, 2 में से 1 घटाया 1, ये हमारी फाइनल स्पीड बनेगी जो कि हमें दे रखा है 2400 किलोमीटर पर आवर। सोल्व करेंगे यहाँ पे, 8 से काटूंगा तो 30 और 30 इंटू तीन सौ और इंटू में 10 3000। ओरिजिनल स्पीड कितनी रही होगी, 3000 किलोमीटर पर आवर। क्वेश्चन मेरा खत्म हो चुका है। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन में कहता है कि एक बस 48 किलोमीटर पर आवर की कांस्टेंट स्पीड से चल रही है, डिस्टेंस जो बस ट्रेवल करती है एक बीस से तीन चालीस के बीच में, वो हमें बताना है। अब सबसे पहले देखो स्पीड दे रखी है, टाइम दे रखा है, तो डिस्टेंस निकालना बहुत आसान है। टाइम कितना हो गया, 3 से 1 घटाऊंगा तो 2 घंटे, और 20 मिनट से 40 मिनट से 20 मिनट को घटाऊंगा तो 20 मिनट।
दो घंटे और बीस मिनट, बीस मिनट क्या होता है वन बाई थ्री, तो two plus one by three hours कर सकता हूँ मैं, ठीक है। ट्वेंटी बाई सिक्सटी करके आवर्स में कन्वर्ट कर लेते हैं तो ये आ जाता है सेवन बाई थ्री आवर्स, इतना टाइम है मेरे पास। स्पीड है इतनी, फोर्टी एट को अगर इसमें मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो सिक्सटीन इंटू सेवन ये आ जाएगा वन वन टू किलोमीटर। क्वेश्चन हो गया ख़त्म। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम करिए ट्राई। देखो क्वेश्चन में क्या कहता है, हमारे पास एक पैसेंजर ट्रेन है जिसके अंदर एटीन बोगीज है, हर एक बोगी मेरी पंद्रह मीटर लंबी है। ट्रेन एक इलेक्ट्रिक पोस्ट को क्रॉस करती है पंद्रह सेकंड के अंदर, ठीक है। अब किसी प्रॉब्लम की वजह से तीन बोगी डिटैच कर दी गई, तो कितनी बोगी रह गई, पंद्रह, अठारह में से तीन घटाओगे तो पंद्रह बोगीज रह गई है मेरे पास। तो अब ट्रेन को इलेक्ट्रिक पोस्ट को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा। अब इसे डायरेक्टली हम दो तरीके से देख सकते हैं। एक तो आप परसेंटेज रिडक्शन में देख सकते हैं कि अट्ठारह की पंद्रह रह गई, कितने परसेंट रिड्यूस हो गया मेरा, वन बाई सिक्स रिड्यूस हो गया। तो ऐसे ही अगर वन बाई सिक्स में इसे रिड्यूस कर दूँ, टाइम भी मेरा वन बाई सिक्स अब कम लगेगा, तो वन बाई सिक्स अगर मैं इसे रिड्यूस कर दूंगा तो साढ़े बारह मेरा आंसर आ जाएगा, क्वेश्चन हो गया खत्म। ओरली भी सोचा जा सकता है बिना क्वेश्चन को किए हुए, क्योंकि हमारे पास जो है लेंथ जो है डिस्टेंस है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम होता है अगर स्पीड कांस्टेंट होती है। तो अब हमारे पास लेंथ किस पे डिपेंड करती है, नंबर ऑफ बोगीज पे, और नंबर ऑफ बोगीज यहाँ पे हमारे पास कितनी थी, एटीन थी, वो फिफ्टीन हो गई। उससे हम क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। बेसिक से करना चाहो तो बेसिक में भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं मान लेता हूँ ट्रेन की स्पीड क्या है, एस है, ठीक है। इस क्वेश्चन में ये जो लेंथ है इसकी कोई जरूरत नहीं थी, नहीं भी देते तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। हमें क्या करना है, या ट्रेन की स्पीड को मैं कांस्टेंट स्पीड है ना मेरे पास, तो मैं बेसिक से करता हूँ। अगर स्पीड मेरे पास कांस्टेंट होती है तो डिस्टेंस मेरा क्या हो जाता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम हो जाता है, ठीक। अगर हम देखें यहाँ पे मेरे पास स्पीड किसके बराबर होगा, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। कि, कितनी बोगीज है, अट्ठारह बोगीज। एक बोगी कितने मीटर की है, पंद्रह मीटर की। इतना डिस्टेंस कवर किया जा रहा है कितने सेकंड में, पंद्रह सेकंड के अंदर। सेकंड केस में कितनी बोगीज रह गई, पंद्रह बोगीज रह गई। एक बोगी कितने मीटर की है, पंद्रह मीटर की है। टाइम कितना लगना है ये हमें बताना है। सोल्व करके आप आंसर निकाल लेंगे अपना। फिफ्टीन से फिफ्टीन एलिमिनेट हो जाएगा, थ्री से काटूंगा तो यहाँ पे फाइव रह जाएगा और यहाँ पे मेरे पास रह जाएगा सिक्स, फिर थ्री से काटूंगा तो टू और यहाँ पे रह जाएगा फाइव। टाइम आ जाएगा twenty five divided by two, that is twelve point five.
क्लियर? ठीक है, दूसरा तरीका क्या था, जब डायरेक्ट रिलेशनशिप में से मैंने कहा distance directly proportional to time है। अब डिस्टेंस में भी नंबर ऑफ बोगीज मैटर करती हैं, तो मैं अगर डिस्टेंस का रेशियो निकालता ओल्ड वर्सेस न्यू, तो पहले मैं 18 बोगीज क्रॉस कर रहा था, अब 15 करनी है बोगीज, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे सिक्स रेशियो फाइव है। अगर डिस्टेंस ये है तो स्पीड का, डिस्टेंस का रेशियो ये है तो टाइम का रेशियो भी मेरा यही होगा, और टाइम का रेशियो ये है तो पहले कितना टाइम लग रहा था, पहले लग रहे थे हमें पंद्रह मिनट, पंद्रह सेकंड या मिनट सेकंड, तो अब कितना लगेगा, सिक्स रेशियो पंद्रह के बराबर, तो एक रेशियो टू पॉइंट फाइव इंटू में टू पॉइंट फाइव कर दूंगा तो ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेकेंड। क्वेश्चन हो गया खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। क्वेश्चन में कहता है एक बोट 20 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है 30 मिनट के अंदर, स्पीड ऑफ स्ट्रीम 10 दे रखा है, तो स्पीड ऑफ बोट बताना है। तो कैसे सोल्व करेंगे? डाउन स्ट्रीम स्पीड क्या होती है मेरी, speed of boat in still water plus speed of stream, और ये किसके बराबर होगा, ये तो स्पीड हो गई, इंटू में टाइम 30 मिनट से मतलब one by two hour, speed into time किसके बराबर, डिस्टेंस कितना जाती है, 20 किलोमीटर जाती है। क्वेश्चन हो गया खत्म, 20 into two forty, forty minus ten that is thirty. Speed of boat in still water is 30 kilometre per hour. Next question हमारे पास गाइस कहता है सीता 5 किलोमीटर हर रोज स्कूल के लिए ट्रैवल करती है साइकिल से, अपने घर से 7 बजे निकलती है और स्कूल 7:30 बजे पहुंचती है, तो इसकी स्पीड बता दो। तो भैया सीधी सी बात है, आधे घंटे कितना, आधे घंटे में 5 किलोमीटर ट्रेवल कर रही है, एक घंटे में कितना करेगी, आधे का दो गुना पांच इंटू दो दस किलोमीटर। एक घंटे में तय की गई ही दूरी ही तो हमारी स्पीड कहलाती है, तो 10 किलोमीटर पर आवर मेरा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, क्वेश्चन हो गया खत्म। अगले सवाल पे चलते हैं। बस यही सवाल थे टाइम Speed and Distance के, सारे के सारे सिंपल से क्वेश्चन थे, हमने फटाफट से खत्म भी कर दिए। सेशन को यहीं वाइंड अप करता हूँ। Bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद।